Hello everyone, welcome to Logic Pathshala channel. आज हम करेंगे जम्मू एंड कश्मीर के करंट अफेयर्स, जो कि हम देखेंगे 2022 के स्टार्टिंग के करंट अफेयर्स। इनको हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन बेस के ऊपर और ये आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. तो सबसे पहले हम फैक्ट्स देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर के। तो देखिए, जो जे एंड के है ये आपका यूनियन टेरिटरी बना है कब? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को। तो जो आपका थर्टी फर्स्ट अक्टूबर है, इस दिन इंडिया में कौन सा डे मनाया जाता है? तो वह मनाया जाता है नेशनल यूनिटी डे, जिसे कि हम राष्ट्रीय एकता दिवस के नाम से भी जानते हैं। इस दिन किन की बर्थ एनिवर्सरी होती है? तो वे होती है सरदार वल्लभ भाई पटेल की, जो कि हमारे पहले deputy prime minister and home minister रह चुके हैं। और जो आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, इन्होंने इन्होंने सिविल सर्वेंट्स को कहा था स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया। अब बात करें अगर हम कैपिटल की, तो यूटी यूटी जे एंड के की कैपिटल है आपकी श्रीनगर एंड जम्मू। समर्स में कैपिटल रहेगी श्रीनगर एंड विंटर्स में रहेगी जम्मू। डिस्ट्रिक्ट देखें तो ट्वेंटी हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो वे हैं मनोज सिन्हा। हाई कोर्ट की अगर हम बात करें तो वे है high court of J and K and Ladakh. Official language की बात करें तो तो वे हैं Kashmiri, Dogri, Urdu, Hindi, English. And spoken languages कौन सी हैं? तो वे हैं गोजरी, पहाड़ी, पोथवारी एंड पंजाबी। बात करें अगर हम national parks in Jammu and Kashmir तो कौन कौन से हैं? तो वे हैं Dachigam national park in Jammu and Kashmir, Hemis national park आपको देखने को मिलेगा लद्दाख के अंदर, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है आपका जम्मू कश्मीर में, सिटी फॉरेस्ट जिसे कि हम कहते हैं सलीम अली नेशनल पार्क, जो वो कहाँ पे है आपका जे एंड के के अंदर। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। पहले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें क्या पूछा गया है, J and K government signed agreement with which country to improve sheep farming. Jammu Kashmir सरकार भेड़ पालन में सुधार के लिए किस देश के साथ समझौता उन्होंने किया है? तो कौन सी कंट्री के साथ किया है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, that is New Zealand. New Zealand की बात करें तो यहाँ की पीएम कौन है? तो वे हैं जेसिंडा आर्डर्न, ठीक है। और न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? तो वे है वेलिंगटन।
इसमें अगर हम बात करें यूएई की, that is United Arab Emirates, तो इनके साथ हम इनकी और इंडिया की नेवी के बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट नेवल एक्सरसाइज होती है जिसका नाम क्या है, ज़ायद तलवार एक्सरसाइज, और ये पेपर में पूछी भी गई है, तो इसे ज़रूर याद रखें। इस एक्सरसाइज का नाम that is Zayed Talwar exercise. UAE की कैपिटल की बात करें तो वे है अबू धाबी और इसकी करेंसी क्या है तो वे है दिरहम। बात करें अगर हम इंडिया और सऊदी अरेबिया की, तो इनके बीच में कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, तो इनके बीच में देखने को मिलेगी आपको नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम क्या है, अल मोहित अल हिंद, और ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, इसे भी आप ज़रूर याद रखें, ठीक है। सऊदी अरब की बात करें तो यहाँ की करेंसी कौन सी है, तो वे है सऊदी रियाल, और यहाँ की कैपिटल क्या है, वे है रियाद, और जो रियाद है ये सऊदी अरेबिया की लार्जेस्ट सिटी भी है। Next question is which of the following district is going to hold snow skiing event under Sansad Khel Spardha. तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा ये आपको, तो ये देखने को मिलेगा आपको डोडा में। और कौन सी वैली है वे, तो वे है जे वैली, और कहाँ पे है ये आपका भदरवा जगह है वहाँ पे, ठीक है। और भदरवा को किस चीज़ से जाना जाता है, लैंड ऑफ स्नेक्स के नाम से जाना जाता है। Next question is which of the following tunnel is going to be the longest tunnel. तो आपने क्या बताना है कि इनमें से कौन सी सुरंग सबसे लंबी सुरंग बनने जा रही है, तो वे है T forty nine tunnel. T forty nine tunnel है, इसकी जो लेंथ रहेगी ये रहेगी 12.758 किलोमीटर और ये लॉन्गेस्ट टनल रहेगी इंडियन रेलवेज़ की, और ये किसे सरपास करेगी, जो है आपकी पीर पंजाल टनल को, ठीक है। और जो ये प्रोजेक्ट है ये किसके अंडर है, तो वे है आपका U S B R L के under, that is Udhampur Srinagar Baramulla rail link. Next question is T forty nine tunnel will be constructed under which product, which project. तो ये हम डिस्कस कर चुके हैं, तो कौन सा प्रोजेक्ट है वे, तो वे है आपका U S B R L. तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is which state UT has topped the list of most attacks on journalist in 2021 per Press Freedom Report 2021। तो कहाँ पे सबसे ज़्यादा अटैक देखने को मिले हैं जर्नलिस्ट के ऊपर, तो वे देखने को मिले हैं जे एंड के में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Indian Press Freedom Report 2021 was recently released by, तो किन्होंने रिलीज की है ये, Right and Risk Analysis Group ने।
Next question is J and K to lead Indian speed ball team at, तो कहाँ पे लीड करेंगे ये? तो वे है Nepal. Next question is which of the following UT become the first UT to integrate with national single window system? तो कौन सी कौन सी यूटी है वे? तो वे है आपकी जे एंड के। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is which UT achieves first rank in N E S T A 2021? तो एन ई एस टी ए क्या है आपका? National e governance service delivery assessment. तो किसने अचीव किया है पहला रैंक? तो वे है आपका जे एंड के ने। तो इसका आंसर रहेगा option C. Lieutenant General Manoj Sinha sign 22 power project worth 216 crore in, तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है किए हैं ये इन्होंने साइन? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन, तो इसका आंसर रहेगा आपका option A that is Samba. और सांबा को किस नाम से जाना जाता है? Land of Rajput warriors. Next question is which state UT launched first of its kind QR based mechanism to certify handmade carpets? तो कौन सा है वे? तो ये है आपकी यूटी जे एंड के। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is which district J and K ranked among top 5 in most improved aspirational district in NITI Aayog Delta ranking 2021? तो किसने टॉप किया है? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C that is Baramulla. NITI की फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India, और ये पेपर में बहुत बार पूछी जाती है। Next question is J and K is going to create how many education hubs under new educational policy? तो कितने एजुकेशनल हब्स बनाने जा रहे हैं वे? तो वो बना रहे हैं चार। तो इसका आंसर रहेगा option B. Next question is in which district of J and K two days boxing championship organised? तो कहाँ पे देखने को मिली है आपको बॉक्सिंग चैंपियनशिप? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A that is Jammu. Next question is lavender has been designated as the brand product of which district? तो कौन से डिस्ट्रिक्ट का ये ब्रांड प्रोडक्ट बनने जा रहा है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A that is Doda. Next question is which district is the birth place of, यहाँ पे आएगा पर्पल रेवोल्यूशन। ठीक है, तो कौन सी है ये हमने अभी भी डिस्कस की है, तो वे है आपकी डोडा। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is Khushalsar and Gilsar lakes lies in which district? तो ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगी? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is Srinagar.
Next question is only doctor in J and K who won prestigious Kurofy 2021 award. तो आपने क्या बताना है, क्योरोफी जो अवार्ड मिला है 2021 में जे एंड के के कौन से डॉक्टर को मिला है? तो वे मिला है डॉक्टर योगराज को। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next one is Gole Mahal recently is in news. तो ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है आपका? तो इसका आंसर रहेगा आपका, ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? जम्मू में। तो इसका आंसर है आपका option A. Next question is Jari settlement in which district declared as first millet village of UT. तो कहाँ पे देखने को कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है ये? तो इसका आंसर रहेगा आपका option D, that is Reasi district में। Next question is which, which district of J and K topped India's first district good governance index. तो कौन से डिस्ट्रिक्ट ने टॉप किया है? तो वे किया है जम्मू ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। सेकंड पे रहा है डोडा, थर्ड पे रहा है सांबा और फोर्थ पे रहा है पुलवामा। ठीक है। Next question is NITI Aayog will be established how many ATL in J and K. ATL की फुल फॉर्म क्या है? अटल टिंकरिंग लैब। तो कितनी देखने को मिलेंगी? तो ये आपको देखने को मिलेंगी 1000। तो इसका आंसर रहेगा option B. Next question is which of the following has been designated as India's first sustainable tourist destination by Responsible Tourism Society of India. तो इसका आंसर क्या रहेगा? Option D, that is sky view Patnitop. Next question is where is Asia's longest zigzag zip line. तो कहाँ पे देखने को मिलेगी आपको लॉन्गेस्ट जिग जैग जिप लाइन? तो इसका आंसर रहेगा आपका option C, that is Patnitop. Next question is Babor temples recently in news lies in which district. तो जो आपके बाबोर मंदिर हैं ये आपके कौन से डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेंगे? तो कहाँ पे है ये? तो ये देखने को मिलेंगे आपको उधमपुर में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is 20 feet long statue of Maharaja Gulab Singh in Kathua are made by renowned sculptors. तो उनका नाम क्या है? तो किन्होंने बनाया है ये? तो उनका नाम है आपका Padma Shri Ravinder Jamwal. Next question is which bank wins national award for outstanding performance in 2021 to 2022। तो किन्होंने जीता है? तो ये जीता है जे एंड के बैंक ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is first Ladakh cross country championship concluded at. तो पहली लद्दाख क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप का समापन कहाँ पे देखने को मिला? तो इसका आंसर रहेगा आपका option D, that is Kargil. Next question is J and K receives which best tableau in popular choice category. तो कौन सा रिसीव किया है जे एंड के ने? तो इसका आंसर रहेगा आपका Option C, that is third. Question number 29 is in March 2022 first ever shipment of GI certified to Europe. तो कौन सी है वे? तो वे है आपकी सिल्क कारपेट। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is Krimchi temple recently in news belongs to which district? तो हाल ही चर्चा में जो आपके क्रीमची मंदिर थे ये कौन से ज़िले में है? तो कहाँ पे देखने को मिलेंगे ये आपको? तो ये है आपके उधमपुर में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is Manasbal lake lies in which district of J and K? तो ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगी आपको? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B, that is Ganderbal. Next question is who was awarded with women achiever award 2020? Women achiever award 2020 में किसे सम्मानित किया गया है? तो वे किया गया है रोहिणी आयना को। तो इसका आंसर रहेगा option B. Next question is Sindh stream joins Vitasta at dash it is called Kashmir Sangam. तो कहाँ पे ये ज्वाइन करती है सिंध वितात्सा को और उसे कश्मीर, कश्मीर संगम के नाम से भी जाना जाता है। तो वे है आपकी शादीपुरा। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is which of the following place is known as Prayag Tirath of Kashmir? तो किसे कहते हैं? तो वे कहते हैं शादीपुरा को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is famous Baba Shadi Shaheed shrine located at. तो प्रसिद्ध बाबा शादी शहीद तीर्थ स्थित कहाँ पे है? तो कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको ये? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B, that is Bhimber. Next question is which app is launched by Manoj Sinha to bring J and K government close to common man? तो कौन सी ऐप लॉन्च की गई है इनके द्वारा? तो वे की गई है माई गवर्नमेंट। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। तो यहाँ पे हमारे ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस ख़त्म होते हैं। और जो हमने लास्ट लेक्चर में किया था, क्या किया था हमने लास्ट लेक्चर में? रामसर साइट्स इन इंडिया। तो जम्मू की कौन-कौन सी रामसर साइट्स है जम्मू में? तो आपको कौन-कौन सी देखने को मिलेगी? एक है आपकी होकेरा वेटलैंड, एक थी आपकी सुरिनसर मानसर लेक, और एक कौन सी थी आपकी? एक थी आपकी Wular lake. Total Ramsar sites कितनी है इंडिया में एट प्रेजेंट? 49। और जे एंड के में आपको देखने को मिलेगी Hokera, Surinsar Mansar lake and Wular lake. तो इसे भी आप अच्छे से दिमाग में रखना क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एंड लार्जर जो आपकी रामसर साइट है इंडिया की वे कौन सी है? तो वे है आपकी सुंदरबन, जो कि लार्जेस्ट रामसर साइट है और ये कहाँ पे देखने को मिलती है आपको? वेस्ट बंगाल में। और स्मॉलेस्ट रामसर साइट है आपकी कौन सी? रेणुका वेटलैंड। और ये कहाँ पे है? ये है आपकी हिमाचल प्रदेश में।
एंड जो दो न्यू वाइल्ड जो दो न्यू रामसर साइट्स आपकी ऐड हुई हैं वे कौन सी हैं? एक है आपकी खिजड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि है आपकी गुजरात में, और दूसरी है आपकी बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि कहाँ पे देखने को मिलेगी? उत्तर प्रदेश में। सो, अब हम डिस्कस करते हैं कुछ क्वेश्चंस। इनका आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। ये टॉपिक मैं आपको करवा चुकी हूँ प्राइम मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट वाला। तो पहला क्वेश्चन है आपका, who has become the prime minister of Hungary? Next question is, Jacinda Ardern is the prime minister of which country? Question number third is, who has become the new prime minister of Pakistan? तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.